Good morning students, I am Sakshi Gupta. आज हम करेंगे हमारी English का lesson number 1, opening day. ये हमारी एक पोयम है। मैं बहुत ब्रीफ में आपको इस पोयम को एक्सप्लेन करूंगी और उसके बाद हम इससे रिलेटेड एमसीक्यूज करेंगे। तो इस पोएम में क्या था, सबसे पहले होता है what do you mean by opening day. Opening day किसी भी चीज का हो सकता है, लाइक एक शॉप का, एक कॉलेज, एक यूनिवर्सिटी, एक बैंक, ऑफिस, आपका स्कूल का नया एक सेशन का स्टार्ट होना, हॉलीडेज के बाद आपका नया स्कूल स्टार्ट होना, तो वो सब क्या है, opening Day होता है। तो ये पोएम एक एनोनिमस राइटर ने लिखी है, मतलब जिसने भी ये पोएम लिखी है वो उसका नेम हमें नहीं पता है, वो अननोन है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि, uh, who is the poet of the poem, तो आप कह सकते हो एनोनिमस, not नॉन, ठीक है। फर्स्ट ये हो गया। सेकेंडली, इस पोएम में क्या बोला गया है, इस पोएम के जो राइटर है, मतलब वैसे तो वो अनोनिमस है, बट इसमें आए जो भी है वो कौन है, राइटर है, मतलब एक लड़के की बात हो रही है तो अ बॉय। तो एक लड़के ने, पोइट, जो कि लड़का कौन है यहाँ पे, पोइट ही है, तो पोइट ने इस पोएम में एक्सप्लेन किया है कि वो सुबह सुबह बहुत एक्साइटेड है स्कूल जाने के लिए। क्यों? क्योंकि छुट्टियों के बाद ये उनका पहला दिन है स्कूल में। और वो एक्साइटेड क्यों है? क्योंकि ये उनका सेशन का एक नया डे है। जैसे जब आप एक क्लास से दूसरी क्लास में प्रमोट होते हो, एक जैसे आप फिफ्थ क्लास से सिक्स्थ क्लास में जाओगे, तब जो वो नया सेशन स्टार्ट होगा उस दिन की ये बात है opening Day में, इस पोएम में। तो इसमें, अ, जो पोइट है वो अपने बारे में बता रहा है कि वो बहुत एक्साइटेड है, खुश है। क्यों खुश है? वो कहता है क्योंकि अगर मैं जब स्कूल जाऊंगा तो सब कुछ नया होगा, new bag, new books, new bottle, new shoes, और यहाँ तक कि नए टीचर्स भी मुझे देखने को मिलेंगे। इस वजह से मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। पर उसने यहाँ पे एक चीज बोली है, एज गुड एज गोल्ड। ये बात उसने किसके लिए बोली है? ये बात उसने अपने पुराने फ्रेंड्स के लिए बोली है। कहता मैं अपने पुर-, लेकिन मुझे सब चीजें नहीं चाहिए, लेकिन मुझे अपने फ्रेंड्स कैसे चाहिए, पुराने ही फ्रेंड्स अच्छे होते हैं, मुझे अपने पुराने ही फ्रेंड्स देखनी है। तो बस इस पोएम में उसने इतनी ही बात कही है और अब हम इससे रिलेटेड एमसीक्यूज करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट एमसीक्यू है, who is the poet of the poem opening day. तो अभी मैंने बताया कौन है इसका पोइट, एनोनिमस है, हमें इनके पोइट के बारे में नहीं पता है। तो क्या हो गया इसका answer, anonymous, A. Second, which day is described in the poem opening day. कौन से दिन की बात की गई है इस पोएम opening Day में? देखो वैसे यहाँ पे बोला गया है, आपकी पोएम में मेंशन है when the holidays are over, तो इसलिए हम इसका आंसर क्या लेंगे, छुट्टियों के बाद का पहला दिन, ना कि first day of the session. तो इसमें हम क्या लेंगे, छुट्टियों के बाद का पहला दिन, क्योंकि आपकी बुक में एक लाइन है holidays, when the holidays are over, so इसलिए हम यहाँ पे इसका आंसर क्या करेंगे, the first day of the session नहीं, इसमें क्या करेंगे, the first day after holidays, छुट्टियों के बाद का पहला दिन।
जैसे आपके एग्जाम्स होते हैं उसके बाद क्या होती है, छुट्टियां पड़ती हैं ना आपकी, फिर सेशन स्टार्ट होता है, तो ठीक है, तो इसमें क्या बोलेंगे, the first day after the holidays. तो next, what is the mood of the poet while going to the school? School जाते हुए what is the mood of the poet while going to the school? जब पोइट स्कूल जा रहा था तब उसका मूड, उसका मूड कैसा था? वो खुश था, दुखी था, गुस्सा था, या नॉर्मल जैसा होता है वैसा था? तो अभी हमने पढ़ा था कि पोइट स्कूल जाने के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड है। क्यों? क्योंकि उसको नए बुक्स, नए बैग, नए टीचर्स, नए शूज, नई नई चीजें मिलेंगी, इसलिए। तो इसका आंसर क्या होगा? पोइट कैसे जा रहा था स्कूल? हैप्पीली जा रहा था, एक्साइटेड जा रहा था, जॉयफुल, तो खुश होके, डिलाइटेड होके, प्लीज्ड होके जा रहा था। तो इसका आंसर क्या होगा? हैप्पी। ठीक है, नेक्स्ट फोर्थ है हमारा, why was the poet excited for the opening day? Why was the poet excited for the opening day? अब पोइट opening day के लिए खुश क्यों था? क्यों था? क्योंकि अभी अभी हमने इसका आंसर अभी पीछे पढ़ा, क्योंकि उसको बहुत सारी नई नई चीजें मिल रही थी। बट अब इसमें देखो उसे क्या क्या मिला था। ये बोल रहे हैं न्यू बाइसिकल, क्या पोइट को न्यू बाइसिकल मिली थी? नहीं मिली। न्यू रूट, क्या पोइट के स्कूल जाने का रास्ता बदल गया था? नहीं, ऐसा भी कुछ नहीं हुआ था। न्यू थिंग्स, न्यू थिंग्स ये हो सकता है उसको बहुत सारी नई चीजें मिली थी। क्या क्या मिला था? शूज मिले थे, शूज, बैग, बुक्स, टीचर्स, तो ये सब मिला था ना उसको, ठीक है। तो ये न्यू थिंग्स में आ गई, नई चीजें मिली उसको। और उसके बाद डी ऑप्शन है हमारा ऑल ऑफ द अबव। ये सब ऑल ऑफ द अबव का मतलब होता है उपर्युक्त सारे, मतलब नई बाइसिकल भी, रूट भी, थिंग्स भी। ये तीनों चीजें तो नहीं मिली, सिर्फ एक ही चीज मिली जो कि न्यू थिंग्स थी। तो इसका आंसर क्या हो गया? New things. लास्ट, लास्ट है हमारा what, what is the opposite of the word glad? Glad का एंटोनिम मतलब उल्टा शब्द, विलोम शब्द क्या होगा? ग्लैड का मतलब होता है हैप्पी होना, एक्साइटेड होना, हैरान होना, खुश होना, ठीक है। तो अब आप ऑपोजिट मीनिंग्स देखने के लिए क्या करोगे? आप देखोगे ऐसे कौन से उसमें तीन ऑप्शंस हैं, तीन, अ, एमसीक्यू, ती, तीन ऑप्शंस हैं जो बिल्कुल एक ही मतलब दे रहे हैं और उसमें से एक उल्टा मतलब कौन सा दे रहे हैं। देखो एंटोनिम पूछा, ऑपोजिट पूछा, तो ग्लैड मतलब खुश, लेकिन ग्लैड का उल्टा क्या होगा? दुखी, सॉरो, सैड, दुखी होना। देखो अब इसका ए ऑप्शन है सॉरो या सैड मतलब दुखी होना, तो खुश होना, दुखी होना, तो इसका ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। लेकिन अगर आपको अब डाउट हो रहा है, क्लियर नहीं है कि अब पता नहीं कौन सा आंसर है, तो आप कैसे देखोगे? आप देखो बी का मतलब है गुड, गुड मतलब अच्छा, खुश होना, अच्छा, ठीक है। सी मतलब है डिलाइटेड, डिलाइटेड का मतलब भी क्या होता है? अच्छा, खुश होना, ठीक है। हैप्पी का मतलब भी क्या होता है? खुश होना। अब तो, अब आप देख रहे हो इन तीनों का एक ही मतलब है, और सोरो का मतलब होता है दुखी, दुख। तो ये वाला है दुख, ये तीनों है हैप्पी। तो इसका आप वैसे भी आंसर गेस कर सकते हो, इसका आंसर क्या हो जाएगा? सोरो। एमसीक्यू नंबर सिक्स है हमारा, who is I in this poem. तो मैंने आपको बताया था जो आई है वो कौन है? राइटर है, जो भी पोइट है इस पोएम का वो है। बट इस पोइट का, इस पोएम का जो पोइट है वो कौन है? एनोनिमस है, मतलब हमको नहीं पता कौन है। तो हमने एज्यूम किया है कि कोई एक बॉय है, वही इस पोएम को, उसी ने इस पोएम को प्रेजेंट किया है, ठीक है। तो who is I in this poem? Sun. Sun क्या पोइट है इसमें? नहीं। स्कूल, स्कूल के पोइट है इसमें? नहीं। टीचर, टीचर क्या पोइट है इसमें? नहीं। तो क्या आंसर हुआ इसका? बॉय। ये कोई एक आई कौन है इसमें? एक पर्सन है, एक बच्चा है, बॉय है, वही इस पोएम को, उसने ही इस पोएम को एक्सप्लेन किया या लिखा है, कुछ भी कह सकते हो आप। Next, who are good as gold in this poem. तो हमने बात की थी, पोइट ने बोला था कि मुझको सब चीजें नई नई मिलेंगी, इस करके मुझको एक्साइटमेंट है। जैसे मुझे क्या क्या चीजें नई मिलेगी, नई बुक्स, नया बैग, नए शूज, नए टीचर्स, मुझे इस चीज की एक्साइटमेंट है। और उसने क्या बोला था कि बट मुझे सिर्फ एक चीज पुरानी चाहिए, जो कि क्या है, मेरे ओल्ड फ्रेंड्स। ओल्ड फ्रेंड्स को उसने किस चीज से डिनोट किया था? गुड एज गोल्ड से। तो इसमें देखते ही आपको पता लग जाएगा, न्यू शूज नहीं, न्यू बैग नहीं, न्यू टीचर नहीं, ओल्ड फ्रेंड्स। ओल्ड फ्रेंड्स के लिए उसने क्या वर्ड यूज किया है? गुड एज गोल्ड, ठीक है। थर्ड है, what is the meaning of glad. अब हमने कल की वीडियो में क्या किया था, what is the meaning, what is the antonym of the word glad, मतलब ग्लैड का विलोम शब्द क्या है, जिसमें हमने क्या किया था, सैड और सोरो। सैड भी कह सकते हैं, सोरो भी कह सकते हैं, ग्रीफ कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं। तो वैसे ही अब हमें पूछा है कि इसका मतलब बताओ, सिनोनिम बताओ, ठीक है। तो इसका सिनोनिम क्या होगा? ग्लैड मीन्स होता है खुश होना। तो अब आप देखो इसमें से कौन सा एक ऐसा वर्ड है जो तीन वर्ड से बिल्कुल डिफरेंट है, वही इसका आंसर होगा। जैसे देखो सैड का मतलब क्या होता है, दुखी होना, ठीक है। सोरो का मतलब क्या होता है, दुख, ये भी दुख है। अनहैप्पी मीन्स भी खुश ना होना, मतलब दुखी होना ऑब्वियसली। नेक्स्ट लास्ट क्या बचा हमारा, हैप्पी। हैप्पी मतलब होता है खुश होना। इन तीनों का क्या मतलब था, दुखी या दुख, दुख। तो बचा कौन सा, हैप्पी। हैप्पी का मतलब खुश होना, तो इसका मतलब क्या हो गया, हैप्पी। ग्लैड का मतलब हैप्पी और एंटोनिम ग्लैड का सैड या सॉरो, ठीक है। अब हमारे लास्ट टू रह गए। नेक्स्ट है हमारा why is the boy happy. Boy कौन है यहाँ पे, पोइट, ठीक है। तो पोइट यहाँ, पोइट स्कूल जाने के लिए खुश क्यों है, क्योंकि पोइट को क्या क्या मिलेगा, नई नई बुक्स मिलेंगी, नई क्लास मिलेगी, नई टीचर्स मिलेंगे, नए शूज मिलेंगे, बट फ्रेंड्स कैसे चाहिए उसे? पुराने चाहिए। ये सब मिलेगा, इस वजह से पोइट क्या है? खुश है। तो इसमें क्या आएगा? देखो ऑप्शंस क्या है अब। Because of the new books, because of the new teacher, because of the new class, all of the above. हमने बात की पोइट को नई बुक्स भी मिल रही हैं, टीचर्स भी मिल रहे हैं, क्लास भी मिल रही है। ऑल ऑफ द अबव का मतलब ये तीनों चीजें मिल रही हैं। क्या ये तीनों चीजें मिल रही हैं? बिल्कुल मिल रही हैं। तो इसका आंसर क्या हो गया? All of the above. Next question number 10, write the antonyms. Antonyms मतलब ऑपोजिट वर्ड्स, जिनको हम हिंदी में विलोम बोलते हैं, विलोम शब्द ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स। निम्नलिखित लिखे हुए इन शब्दों के विलोम शब्द बताने हैं हमको, ठीक है। तो सबसे पहले अप, अप मीन्स ऊपर, तो नीचे को हिंदी में क्या बोलेंगे? ऊपर का विलोम शब्द नीचे, नीचे को हिंदी में क्या बोलेंगे? डाउन। तो इसमें क्या आ गया? D O W N, down. Next open, open means खुलना, इसका ऑपोजिट बंद, बंद मीन्स क्लोज, क्लोज की spelling C L O S E. Next day, D A Y, day, day means दिन, दिन का ऑपोजिट मतलब दिन का उल्टा रात, रात को क्या बोलेंगे हम? Night, N I G H T. Next good, good means अच्छा, तो गुड का उल्टा मतलब बुरा, बुरा को English में क्या बोलेंगे? Bad, B A D, bad. Next new, new means नया, नया का उल्टा पुराना, पुराने को English में क्या बोलेंगे? ओल्ड, ओ एल डी, ठीक है। तो स्टूडेंट्स अब आज आपका ये lesson number 1 opening day जो पोएम थी वो पूरी कंप्लीट हो गई है। Thank you students.